आप देख रहे हैं subject go, यह है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का Part 4। इस वीडियो में हम सीखेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में Paste Special के ऑप्शन का यूज़ करना। जैसे आपने देखा होगा Paste Special में कई ऑप्शन होते हैं, जैसे इसमें एक होता है Paste करने के लिए और एक होता है Paste लिंक के साथ। तो Paste में जितने भी ऑप्शन होते हैं उन सभी के बारे में मैं यहाँ पे आपको सिखाऊंगा। सबसे पहला होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट, दूसरा होता है फॉर्मेटेड टेक्स्ट और तीसरा होता है Unformatted Text, चौथा होता है इसमें पिक्चर यानी कि इनहेंस Metafile में, और पांचवा होता है कि आप जो HTML Format में भी Paste कर सकते हैं और चाहे तो अनफॉर्मेट Unicode Text में भी Paste कर सकते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे विंडो 11 है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे स्टार्ट पे जाऊँगा, यहाँ पे इस पे क्लिक करके यहाँ से MS word यानी कि वर्ड ओपन कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे वर्ड 2021 यूज़ कर रहा हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे ओपन किया, उसके बाद यहाँ से एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट मैं ले लूँगा यहाँ से। तो ब्लैंक डॉक्यूमेंट आ गया। उसके बाद मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ कि कौन-कौन से ऑप्शन के बारे में आपको सिखाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ कि क्या-क्या यहाँ पे हम सीखने वाले हैं। तो उसके लिए कोई भी चीज़ यहाँ पे कॉपी करना होगा पहले। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इक्वल RAND और ब्रैकेट ऑन कोमा, उसके बाद 1, उसके बाद कोमा, यहाँ पे 5, यानी कि एक पैराग्राफ मैंने ले लिया जिसमें 5 लाइन है यहाँ पे। उसके बाद मैं इसे यहाँ पे सिंपल सेलेक्ट करके और कंट्रोल सी से आप कॉपी कर सकते हैं या यहाँ पे इस पे क्लिक करके कॉपी कर लेंगे। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे नीचे एंटर करके आ जाएंगे खाली जगह में थोड़ा सा। उसके बाद यहाँ पे जाएंगे Paste में। तो अगर यहाँ पे ऊपर आप क्लिक करेंगे तो सिंपल Paste हो जाएगा। तो सिंपल Paste तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था इन सभी ऑप्शन के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो MS word के पार्ट 1 से लेके पार्ट 3 तक के वीडियो पहले ही डल चुके हैं subject go चैनल पे, तो वो जाके आप जरूर देखिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा Paste में, ये जो देख रहे हैं डाउन एरो, इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मिलता है आपको Paste Special, इस पे आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा इस पे। इस पे क्लिक करने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे इस तरह से एक पॉपअप विंडो खुलता है और इस विंडो के अंदर यहाँ पे देखेंगे तो दो ऑप्शन मिलते हैं पहले इधर आपको, एक है Paste और एक है यहाँ पे Paste लिंक। तो अभी हम सीखेंगे Paste में सबसे पहले। तो Paste में देखेंगे तो यहाँ पे कई ऑप्शन है। तो पहला है यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट। इसका क्या मतलब होता है, अब देखिए जिस ऑप्शन पे आप माउस क्लिक कर देंगे उसके बारे में यहाँ पे नीचे शॉर्ट में जो है डिस्क्रिप्शन आता है, यानी कि वो बताता है कि यहाँ पे क्या काम होगा इससे। जैसे कि ये यहाँ पे कह रहा है insert the content of the clipboard into your document so that you can edit it using Microsoft Word, यानी कि आप जो है यहाँ पे कंटेंट को इंसर्ट करेंगे जिसमें जो है MS word का यूज़ करके आप इजीली उसको एडिट कर सकते हैं, उसमें कोई भी चीज़ मॉडिफाई कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। ये जो है नॉर्मल फॉर्मेट होता है, यानी जब भी आप MS word का फाइल सेव करते हैं तो इसी तरह से ये सेव होता है। उसके बाद एक होता है यहाँ पे Formatted text. तो सबसे पहले मैं आपको ये वाला करके दिखाता हूँ यहाँ पे। तो इस पर मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे करेंगे आप ओके। तो ओके करने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे ये जो है Paste हो रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे ये Paste हो गया। Paste होने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे इसके चारों साइड में एक लाइन आ रहा है। अब इस लाइन का क्या मतलब है कि अगर आप इसको खिसका सकते हैं, देखिए इस तरह से यहाँ पे माउस का कर्सर लेके जाएंगे, कर्सर ले जाने पे इस तरह से एरो बनेगा। इसको जितना छोटा करना चाहे बॉक्स को इस तरह से छोटा कर सकते हैं। इस तरह से आप जो है बॉक्स को जितना चाहे छोटा कर सकते हैं और अगर बड़ा करना हो तो इस तरह से खींच के इसको बड़ा भी कर सकते हैं। अगर आप इसमें कुछ एडिट करना चाहते हैं तो एडिट भी कर सकते हैं। सिंपल इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो डबल क्लिक करने के बाद ये जो है देखिए इस तरह से ओपन हो जाएगा। मैंने ऊपर खिसका दिया इसे, तो मैं नीचे ही कर लेता हूँ, नीचे ही एडिट करेंगे यहाँ पे। तो ये मैंने डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये जो है एक नए वर्ड फाइल में खुलेगा। नया वर्ड फाइल में खुलने के बाद यहाँ पे कोई भी चीज़ आप एडिट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे नंबर टाइप कर देता हूँ इस तरह से, ये मैंने कुछ नंबर टाइप कर दिया। और कलर फॉर्मेट करना है तो पहले आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा टेक्स्ट को। ये मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ से मैंने इसकी फॉर्मेटिंग अलग कर दी। उसके बाद फॉर्मेट करने के बाद आप इसे सेव करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल यहाँ पे इस फाइल को क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करते ही जो पहले वाली फाइल है आपकी उसमें ये जाके सेव हो जाएगा। तो देखेंगे यहाँ पे ये सेव हो गया और देख रहे हैं यहाँ पे चारों साइड में बॉक्स बना हुआ है। तो ये हो गया पहला। उसके बाद आप सीखते हैं नेक्स्ट आगे का। तो उसके लिए मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। इस पर क्लिक करके और डिलीट बटन अपने कीबोर्ड से दबाएंगे तो ये यहाँ पे डिलीट हो गया। उसके बाद फिर से यहाँ पे जाएंगे Paste Special में। आप चाहे तो यहाँ पे भी क्लिक करके Paste Special को ओपन कर सकते हैं या इसका शॉर्टकट की भी दबा सकते हैं अपने कीबोर्ड से, ऑल्ट कंट्रोल के साथ वी। तो मैं यहाँ पे प्रेस करूँगा ऑल्ट, उसके बाद कंट्रोल, उसके बाद वी। तो यहाँ पे देखेंगे ये जो है पॉपअप विंडो ओपन हो गया Paste Special का। इसमें यहाँ पे Paste में रहना है आपको। उसके बाद यहाँ पे करेंगे Formatted Text. इससे क्या होगा, insert the content of the clipboard as text with font and table formatting, यानी कि फॉन्ट और टेबल फॉर्मेटिंग के साथ जो है टेक्स्ट को ये रखेगा। तो ओके करेंगे यहाँ पे, तो देखेंगे ये सिंपल यहाँ पे इंसर्ट हो गया। जैसे ऊपर वाला इंसर्ट हुआ इसी तरह से ये भी है इंसर्ट हो गया। यहाँ पे ऊपर वाले में मैं कुछ चीज़ें चेंज कर देता हूँ जिससे आगे जो है आपको पता चलेगा। मैंने बोल्ड किया, उसके बाद यहाँ पे मैं कुछ कलर चेंज कर देता हूँ, रेड, ऊपर की कुछ लाइन मैं यहाँ पे इटैलिक करूँगा और अंडरलाइन। तो ये हो गया। उसके बाद इसे यहाँ पे सेलेक्ट करके बैक स्पेस से या डिलीट बटन से हटा देंगे। उसके बाद फिर से इसे कॉपी करेंगे। अब मैंने यहाँ पे कॉपी किया और नीचे खाली जगह में क्लिक करके फिर करेंगे Paste Special. तो ऑल्ट कंट्रोल वी प्रेस करेंगे। अब करेंगे Unformatted Text, ओके करेंगे। तो ये क्या करता है कि जो भी फॉर्मेट होगा आपके टेक्स्ट में वो फॉर्मेट रिमूव कर देगा। देख रहे हैं ऊपर यहाँ पे फॉर्मेट है, बोल्ड भी है, अंडरलाइन भी है और कलर में भी है, लेकिन यहाँ पे नीचे जो टेक्स्ट हमने Paste किया है ये बिल्कुल नॉर्मल फॉन्ट में है। तो ये जो है फॉर्मेट रिमूव कर देता है। उसके बाद फिर से करते हैं ऑल्ट कंट्रोल के साथ वी।
अब है यहाँ पर इनहेंस Metafile, इसका क्या मतलब होता है, जो आपका टेक्स्ट है वो एक तरह से पिक्चर फॉर्मेट में यहाँ पे Paste होगा। तो करके देखते हैं, ओके करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो यहाँ पे Paste तो हो गया, लेकिन ये यहाँ पे किस में हुआ है, पिक्चर फॉर्मेट में। अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ऊपर एक नया यहाँ पे कॉन्टेक्चुअल टैब ओपन होता है जिसका नाम है पिक्चर फॉर्मेट। यहाँ पे क्लिक करके आप जो है इसको कोई भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं इस तरह से। ये मैं आगे आपको सिखाऊंगा कि पिक्चर में अलग-अलग फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं। अब आप इस पिक्चर को इस पेज पे कहीं पे भी मूव करके अपने डॉक्यूमेंट में रख सकते हैं, लेकिन इसके लिए एक काम करना होगा आपको। इस पे क्लिक करेंगे, इस पिक्चर पे ऊपर यहाँ पे जाएंगे पिक्चर फॉर्मेट में, और इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाएंगे, देखेंगे ये है रैप टेक्स्ट। इस पे क्लिक करके यहाँ पे आपको करना होगा इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, इस पे आप क्लिक करेंगे। ये ऑप्शन आपको यहाँ से भी मिल जाएगा अगर इसी पे आप माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे। राइट बटन क्लिक करने के बाद यहीं पे मिल जाता है आपको रैप टेक्स्ट। इसमें जाने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है आपको इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। तो ये करने के बाद आप जो है इस पिक्चर को इस पेज पे कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे इसे उठा के ऊपर रख दिया थोड़ा सा, या यहाँ पे साइड में कहीं पे भी रख सकते हैं इस तरह से, जहाँ पे भी रखना चाहे रख सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे जाएंगे तो इसके चारों साइड एक बॉर्डर बन रहा है। इस बॉर्डर का मतलब ये है कि आप इसे जो है माउस से खींच के लंबा छोटा पतला जैसा भी करना चाहे कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे इसका साइज थोड़ा सा बढ़ा दिया इस तरह से, और अगर रोटेट करना है तो यहाँ पे ऊपर रोटेट भी कर सकते हैं इस तरह से, इस तरह से रोटेट कर दिया। तो ये जो है यूज़ आप कर सकते हैं। अभी मैं इसे हटा दे रहा हूँ यहाँ पे। उसके बाद फिर से करेंगे ऑल्ट कंट्रोल के साथ वी। उसके बाद यहाँ पे आता है HTML format. अगर आप चाहते हैं कि जो भी टेक्स्ट आपने कॉपी किया है वो एक तरह से HTML format में Paste हो जाए आपके डॉक्यूमेंट में, जो कि आप जानते होंगे एक HTML format होता है। अगर आप नहीं जानते तो जब कंप्यूटर में अगर आप प्रोग्रामिंग से रिलेटेड कोई भी लैंग्वेज या कोई भी चीज़ सीखेंगे तो वहाँ पे आपको HTML के बारे में पता चल जाएगा, यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो यहाँ पे HTML format का मतलब ये होता है, इस पे ओके करेंगे तो ये जो है HTML format में यहाँ पे Paste हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पे कंट्रोल जेड कर देता हूँ अभी, यानी कि अंडू कर दे रहा हूँ, मैं हटा दे रहा हूँ। उसके बाद ऑल्ट कंट्रोल के साथ वी। उसके बाद एक होता है यहाँ पे Unformatted Unicode Text. अगर इस पे आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा, इसके बारे में यहाँ पे नीचे पढ़ सकते हैं। Insert the content of the clipboard as text without any formatting. इसका मतलब ये है कि टेक्स्ट आपके डॉक्यूमेंट में इस तरह से Paste होगा जैसे उसमें कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं होगी, ठीक है, यानी कि फॉर्मेट ये हटा देगा। ओके करते हैं तो देखिए यहाँ पे ऊपर फॉर्मेट है, लेकिन नीचे वाले जो ये पैराग्राफ यहाँ पे Paste हुआ है इसमें कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं है। उसके बाद ऑल्ट कंट्रोल के साथ वी। उसके बाद ये जो ऑप्शन हो गया यहाँ पे कंप्लीट। अब यहाँ पे एक ऑप्शन और होता है, वो होता है यहाँ पे डिस्प्ले आइकन।
अब ये क्या होता है देखिए, डिस्प्ले आइकन सभी में काम नहीं करेगा। जैसे ये फर्स्ट वाला ऑप्शन अगर आप चुनते हैं तो यहाँ पे ये शो करेगा, उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे ये शो नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है देखिए, यहाँ पे इसके अंदर ये है कि ये जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का खुद का फॉर्मेट है, खुद का फॉर्मेट है। तो खुद का फॉर्मेट में ये होगा कि या तो आप टेक्स्ट को इसी वर्ड फाइल में Paste कर लीजिए या उसका एक आइकन बना सकते हैं। आइकन बनाने से ये फ़ायदा होगा कि टेक्स्ट यहाँ पे नहीं दिखेगा, लेकिन जब आप उस पर डबल क्लिक करेंगे तो वो एक नई विंडो में ओपन होके आपको दिखेगी। तो कैसे करेंगे वो वो भी मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे इसे हटा दिया, ये मैंने हटा दिया और ऊपर वाले जो पैराग्राफ है इसको मैंने कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। उसके बाद नीचे मैंने थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आके मैं करूँगा ऑल्ट कंट्रोल के साथ में वी, तो ये मैं यहाँ पे आ गया Paste Special के डायलॉग बॉक्स में। अब यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा इस पे और यहाँ पे करूँगा डिस्प्ले एज एन आइकन, यानी कि आइकन की तरह डिस्प्ले हो, टेक्स्ट Paste ना हो। टेक्स्ट हमें तब दिखेगा जब हम उस पर डबल क्लिक करके फाइल को ओपन करेंगे, वरना वो हमें इस तरह से आइकन में दिखेगा। अगर आप चाहते हैं कि ये आइकन आपको पसंद नहीं है तो कोई और भी आइकन लगा सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन है चेंज आइकन पे क्लिक करेंगे आप। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो भी आइकन आपको लेना है तो ले सकते हैं। जैसे ये आइकन मुझे पसंद आ रहा है, ये ठीक है, तो मैं इस पर क्लिक करके यहाँ से ओके कर लूँगा। या अगर आप कोई खुद का आइकन लेना चाहते हैं अपने कंप्यूटर से तो वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा ब्राउज में जाके, लेकिन उसका जो फॉर्मेट है वो आपको डॉट ई एक्स ई होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा ब्राउज पे तो देखेंगे यहाँ पे इस तरह से आ जाता है। तो कहीं पे भी जाके आप जो है सेलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे भी आपने रखा है आइकन। मैं कैंसिल करूँगा यहाँ पे, तो मैंने यही सेलेक्ट किया यहाँ पे इसे और ओके करेंगे, उसके बाद ओके कर देंगे। तो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे टेक्स्ट Paste नहीं हुआ है, लेकिन आइकन Paste हो गया है ms word का। अगर आप इस पे डबल क्लिक करेंगे तो एक नई विंडो खुलेगी और उसमें आपको टेक्स्ट दिख जाएगा। देखिए टेक्स्ट में बिल्कुल फॉर्मेटिंग सब कुछ वही है। यहाँ पे आप चाहे तो नीचे टाइप कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ subject go, ये मैंने लिख दिया इस तरह से। और अब मुझे सेव करने की भी ज़रूरत नहीं है, ना कंट्रोल एस करने की ज़रूरत है। यहाँ पे सिंपल इस फाइल को मैं यहाँ पे क्लोज कर दूंगा, लेकिन जो भी चीज़ें मैंने आ, बनाया उसमें एडिट किया वो चीज़ें इसमें आके सेव हो जाती है। अगर आप इसको डबल क्लिक करके देखेंगे तो ऑटोमेटिक देखेंगे यहाँ पे सेव है ये। तो इस तरह से आप जो है ms word में इन सभी Paste Special ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। आगे की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Paste लिंक में जितने भी ऑप्शन है इन सभी का यूज़ आप कैसे कर सकते हैं। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की और भी वीडियो देखने और सीखने के लिए subject go चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में दिए बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहिए subject go और सीखते रहिए।